तुल्य परिमेय संख्या व संख्या रेखा। जिस प्रकार एक बटे दो परिमेय संख्या है, उसी प्रकार दो बटे चार, चार बटे आठ और इसी तरह और भी परिमेय संख्याएँ हैं। इन्हें संख्या रेखा पर कैसे प्रदर्शित करें, आइए करके देखते हैं। चित्र चार एक देखें। शून्य, एक बटे दो, दो बटे दो, तीन बटे दो, चार बटे दो। इसी प्रकार शून्य की बाईं ओर ऋण एक बटे दो, ऋण दो बटे दो। चित्र चार दो देखें। शून्य की दाईं ओर एक बटे चार, दो बटे चार, तीन बटे चार, चार बटे चार, पाँच बटे चार, छः बटे चार, सात बटे चार, आठ बटे चार। इसी प्रकार शून्य की बाईं ओर ऋण एक बटे चार, ऋण दो बटे चार, ऋण तीन बटे चार, ऋण चार बटे चार। चित्र चार तीन देखें। आप देखेंगे शून्य की दाईं ओर एक बटे आठ, दो बटे आठ, तीन बटे आठ, चार बटे आठ, पाँच बटे आठ, छः बटे आठ, सात बटे आठ, आठ बटे आठ। शून्य की बाईं ओर ऋण एक बटे आठ, ऋण दो बटे आठ, ऋण तीन बटे आठ, ऋण चार बटे आठ, ऋण पाँच बटे आठ, ऋण छः बटे आठ, ऋण सात बटे आठ, ऋण आठ बटे आठ। संख्या रेखा पर एक बटे दो का जो स्थान है वही संख्या दो बटे चार तथा चार बटे आठ का भी है। अतः एक बटे दो, दो बटे चार, चार बटे आठ जो तुल्य परिमेय संख्याएँ हैं एक ही जगह पर आती हैं। दो परिमेय संख्याओं के बीच कितनी परिमेय संख्याएँ? हमें कोई भी दो पूर्णांक मिले तो हम पता लगा सकते हैं कि उनके बीच कितनी पूर्णांक संख्याएँ हैं। करके देखें। पहला, पाँच व पंद्रह के बीच कितनी पूर्णांक संख्याएँ हैं? दूसरा, ऋण तीन व आठ के बीच कितनी पूर्णांक संख्याएँ हैं? क्या यह गणना हम परिमेय संख्याओं के लिए भी कर सकते हैं? एक बटे दो और एक बटे चार के बीच कितनी परिमेय संख्याएँ हैं?
सलमा, संख्या रेखा पर देखें तो एक बट्टे दो और एक बट्टे चार के ठीक बीच तीन बटे आठ है। तीन बटे आठ यानी एक बटे दो धन एक बटे चार का आधा।
रेशमा, तीन बटे आठ और एक बटे दो के ठीक बीच परिमेय संख्या तीन बटे आठ धन एक बटे दो का आधा यानी सात बटे सोलह और फिर सात बटे सोलह और एक बटे दो के ठीक बीच पंद्रह बटे बत्तीस है।
ये सभी परिमेय संख्याएँ एक बटे चार और एक बटे दो के बीच हैं। इस प्रकार हम और भी परिमेय संख्याएँ इन दोनों के बीच ढूंढ सकते हैं। क्या आप सोच सकते हैं कि कितनी और परिमेय संख्याएँ इन दोनों के बीच हैं? आपस में चर्चा करो और कुछ और परिमेय संख्याएँ ढूंढो। हम देखते हैं कि जितनी बार चाहें हम इन परिमेय संख्याओं के बीच नई परिमेय संख्याएँ ढूंढ सकते हैं। अब हम यह कह सकते हैं कि एक बटे चार और एक बटे दो के बीच इतनी अधिक परिमेय संख्याएँ हैं कि हम इनको गिन कर नहीं बता सकते। यह बात किन्हीं भी दो परिमेय संख्याओं के लिए सही है। परिमेय संख्याओं के बीच असंख्य संख्याएँ। ए और बी कोई भी दो परिमेय संख्याएँ हैं जिनमें ए छोटा है बी से, तब असमिका के दोनों पक्षों में ए जोड़ने पर हम इसे लिख सकते हैं दो ए छोटा है बी धन ए से, ए छोटा है बी धन ए बटे दो से। इसे हम असमिका एक कहेंगे। पुनः ए छोटा है बी से, असमिका के दोनों पक्षों में बी जोड़ने पर इसे हम लिख सकते हैं ए धन बी छोटा है दो बी से, ए धन बी बटे दो छोटा है बी से। इसे हम असमिका दो कहेंगे। इस प्रकार असमिका एक और दो से हम देखेंगे ए धन बी बटे दो ए और बी के बीच में है, यानी ए छोटा है ए धन बी बटे दो, ए धन बी बटे दो छोटा है बी से। हम कोई भी दो परिमेय संख्याएँ ए और बी लें तो उनके बीच एक परिमेय ए धन बी बटे दो है और इस प्रकार ए धन बी बटे दो और ए के बीच भी परिमेय संख्याएँ होती हैं। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि दो परिमेय संख्याओं के बीच असंख्य परिमेय संख्याएँ हैं। दो परिमेय संख्याओं के बीच परिमेय संख्याएँ ढूंढना। हम दो परिमेय संख्याएँ ए बराबर पाँच बटे एक व बी बराबर छः बटे एक लेते हैं। हालाँकि इनके बीच असंख्य परिमेय संख्याएँ हैं। हम उनमें से कुछ संख्याएँ पता करना चाहें तो यह तरीका उपयोग कर सकते हैं। पाँच बटे एक व छः बटे एक के बीच एक परिमेय संख्या बराबर ए धन बी बटे दो बराबर पाँच धन छः बटे दो बराबर ग्यारह बटे दो है। इसे हम तुल्य परिमेय संख्याओं का उपयोग करके भी देख सकते हैं। आइए करके देखते हैं। पाँच बटे एक बराबर अंश और हर में दो का गुणा करने पर बराबर दस बटे दो। इसे हम पाँच बटे एक का तुल्य परिमेय संख्या कहेंगे। इसी तरह छः बटे एक बराबर अंश और हर में दो का गुणा करने पर बराबर बारह बटे दो। हम इसे लिख सकते हैं दस बटे दो छोटा है ग्यारह बटे दो से, ग्यारह बटे दो छोटा है बारह बटे दो से। दस बटे दो और बारह बटे दो के बीच एक परिमेय संख्या ग्यारह बटे दो होगी। पाँच बटे एक और दस बटे दो तुल्य परिमेय संख्या है। इसी प्रकार छः बटे एक, बारह बटे दो तुल्य परिमेय संख्या है। इन दोनों तुल्य परिमेय संख्याओं के बीच आप देखेंगे कि दस बटे दो छोटा है ग्यारह बटे दो से, ग्यारह बटे दो छोटा है बारह बटे दो से।
पाँच बटे एक। अंश और हर में तीन का गुणा करने पर इसे हम लिख सकते हैं पंद्रह बटे तीन। छः बटे एक लेने पर अंश और हर में तीन का गुणा करने पर इसे हम लिख सकते हैं अठारह बटे तीन। आप देख रहे होंगे पाँच बटे एक के तुल्य परिमेय संख्या पंद्रह बटे तीन है, छः बटे एक के तुल्य परिमेय संख्या अठारह बटे तीन है, यानी पंद्रह बटे तीन और अठारह बटे तीन के बीच परिमेय संख्याएँ सोलह बटे तीन और सत्रह बटे तीन होगी, जिसे हम लिखेंगे पंद्रह बटे तीन छोटा है सोलह बटे तीन, सोलह बटे तीन छोटा है सत्रह बटे तीन और सत्रह बटे तीन छोटा है अठारह बटे तीन। तुल्य परिमेय संख्याओं का उपयोग करके इन सब के अलावा और भी बहुत सी संख्या ढूंढ सकते हैं। उदाहरण के लिए पाँच बटे एक और छः बटे एक को ग्यारह से गुणा व भाग करने पर हमें इन दोनों के बीच दस नई परिमेय संख्याएँ मिल जाएँगी। अगर हमें एक बटे पाँच और दो बटे पाँच के बीच तीन परिमेय संख्या ज्ञात करनी है तो हम तीन से एक अधिक अर्थात तीन धन एक बराबर चार का गुणा दोनों परिमेय संख्या के अंश और हर में करेंगे। एक बटे पाँच अंश और हर में चार का गुणा करने पर बराबर चार बटे बीस। एक बटे पाँच की तुल्य परिमेय संख्या चार बटे बीस होगी। दो बटे पाँच बराबर अंश और हर में चार का गुणा करने पर बराबर आठ बटे बीस। हम कह सकते हैं एक बटे पाँच की तुल्य परिमेय संख्या है चार बटे बीस। चार बटे बीस छोटा है पाँच बटे बीस से, पाँच बटे बीस छोटा है छः बटे बीस से, छः बटे बीस छोटा है सात बटे बीस से, सात बटे बीस छोटा है आठ बटे बीस से और आठ बटे बीस तुल्य परिमेय संख्या है दो बटे पाँच की। अतः एक बटे पाँच और दो बटे पाँच के बीच तीन परिमेय संख्याएँ पाँच बटे बीस, छः बटे बीस और सात बटे बीस होगी। करके देखें। पहला, दो बटे सात और चार बटे सात के बीच कोई पाँच परिमेय संख्याएँ ज्ञात कीजिए। दूसरा, एक बटे पाँच और एक बटे सात के बीच तीन परिमेय संख्याएँ ज्ञात कीजिए। तीसरा, ऋण एक बटे तीन और एक बटे दो के बीच ग्यारह परिमेय संख्याएँ ज्ञात करें।